poppo app में agency Create करने के काफ़ी सारे आपको बेनिफिट मिलेंगे। पहला तो है इसे आप रेफ़र करके एक रेफरल के आप चौदह डॉलर की अर्निंग कर सकते हो। दूसरा यहाँ पर आप होस्ट को ऐड करके जितना भी होस्ट यहाँ पर काम करेगी फोर से ट्वेंटी परसेंट तक का कमीशन मिलेगा और आप आगे सब एजेंट भी दोस्तों बना सकते हो अगर आप agency ले लेते हो। तो काफ़ी सारे यहाँ पर आपको बेनिफिट्स मिलते हैं। बिल्कुल सही देखा दोस्तों आपने थंबनेल में आप poppo app में agency Create करके यहाँ पर होस्टों को ऐड करके यहाँ पर आप मंथली लाखों रुपए तक की अर्निंग कर सकते हैं। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा यहाँ पर agency लेने का प्रोसेस और यहाँ पर agency लेने के बाद आप होस्ट ऐड कैसे करोगे और यहाँ पर किन किन बातों का आपको ध्यान रखना है, सैलरी शीट क्या है, कैसे आप अपने पैसे को विड्रॉ करोगे और जो होस्ट हैं वो कैसे अपने पैसे को विड्रॉ करेंगे। इस वीडियो में मैं आपको डायरेक्ट agency लेने का प्रोसेस, अगर आप होस्टिंग लेना चाहते हैं तो डायरेक्ट होस्टिंग का भी लिंक मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा, आप दोनों ही चीजें ले सकते हैं। दोस्तों poppo app पे मेल और फीमेल दोनों काम कर सकते हैं। तो चलिए जान लेते हैं दोस्तों poppo app में agency लेने का क्या है प्रोसेस। सबसे पहले इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दोस्तों ऐप का डाउनलोडिंग लिंक मिल जाएगा, वहां से जाके आपको डाउनलोड कर लेना है और उसके बाद आपको गूगल या मोबाइल नंबर से साइन इन कर लेना है। इतना करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको क्या करना होगा दोस्तों, इस वाले आइकन पर क्लिक करना होगा और उसके बाद आपको ये जो ऑथ का ऑप्शन एक दिख रहा है, ऑथेंटिकेशन ब्लू कलर का, यहाँ पर क्लिक करना होगा। तो यहाँ पर देख सकते हो आपके सामने दो ऑप्शन आएंगे, यहाँ पर सर्टिफाइड और मॉडिफाई यहाँ पर दोनों दिख रहे हैं। तो आपके सामने यहाँ पर बाइंड और बाइंड दिखेगा। अगर आप मोबाइल नंबर से लॉगिन नहीं करते हो, अगर मोबाइल नंबर से लॉगिन करते हो तो ऑलरेडी ये बाइंड हो जाएगा। तो अगर मान लो अगर आप जीमेल से लॉगिन करते हो तो यहाँ पर आपको सबसे पहले अपना मोबाइल नंबर बाइंड कर लेना है। दूसरा यहाँ पर आपको ये सेकंड वाला ऑप्शन जो है फेस ऑथेंटिकेशन, यहाँ पर अपना फेस वेरिफिकेशन कर लेना है। फेस वेरिफिकेशन करते टाइम आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पर आपको सबसे पहले आपको अपनी एक फ़ोटो लगा लेनी होगी, आपको खुद की एक फ़ोटो अपनी लगानी है। उसके बाद अपना फेस यहाँ पर सामने रखना है और उसके बाद अपने फेस को वेरीफाई करवा लेना है। इतना करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपका जो आईडी का प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है। तो यहाँ पे दोस्तों फाइनली आपका आईडी बन चुका है। अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर आप खुद की agency kaise Create करोगे। तो दोस्तों यहाँ इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आपको एक और लिंक दिखेगा दोस्तों agency का, वहां पर आपको क्लिक करना होगा। जब उस लिंक पे दोस्तों आप क्लिक करोगे कुछ इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको क्या करना होगा, आपको यहाँ पर poppo आईडी अपनी दे देनी है। poppo आईडी आपको कहाँ मिलेगी, आपको अपने अकाउंट में आ जाना है। इस तरह से अकाउंट में आ जाओगे दोस्तों, ये जो ऊपर आपको आईडी नंबर दिख रहा है ये, ये आपको यहाँ से कॉपी कर लेना है। तो उसके बाद ये कॉपी करने के बाद आपको यहाँ पर पेस्ट कर देना है या फिर टाइप कर लेना है और उसके बाद यहाँ पर गेट पर क्लिक करेंगे। तो दोस्तों देख सकते हो यहाँ पर एक सिस्टम मैसेज चला गया है। तो ये देखो यहाँ पर ये आपको जो कोड है ये आपको यहाँ पर फिल कर देना है और उसके बाद सबमिट कर देना है। कुछ टाइमर चलता है यहाँ पर एक सेक एक मिनट का, उसके अंदर अंदर ही आपको ये सबमिट करना है। अगर मान लो आपको ऊपर ऐसे मैसेज नहीं आता तो ये आपको कहाँ मिलेगा मैं आपको दिखा देता हूँ। इस तरह से आपको अपने ऐप में फिर से चले जाना है और नीचे इस वाले आइकन पे, पे आपको यहाँ क्लिक करना होगा और यहाँ पे देखेंगे आप सिस्टम मैनेजर, यहाँ पर ये देखिए यहाँ पर आपको ये कोड दिख जाएगा। इसी कोड को कॉपी कर लें या फिर यहाँ पर टाइप कर दें, यहाँ पर टाइप करके और यहाँ पर सबमिट कर देना है। तो इसके बाद दोस्तों फाइनली आप agency में जुड़ चुके हो, आपकी खुद की एक agency Create हो चुकी है। ये आपको दोस्तों कैसे पता लगेगा कि आप agency से जुड़ चुके हो? तो दोस्तों जब आप अपने अकाउंट पर जाओगे, यहाँ पर poppo app को ओपन करोगे, मैं आपको दिखा देता हूँ, इस वाले प्रोफाइल वाले ऑप्शन पर जब आप आओगे तो यहाँ पे दोस्तों जब फर्स्ट टाइम आपने आईडी Create किया था तो आपके सामने ये एजेंट, ऐड होस्ट, ये चारों ऑप्शन नहीं शो हो रहे थे। तो जब आप agency ज्वाइन कर लेते हो तब आपके सामने ये ऑप्शन शो हो जाते हैं। तो अभी दोस्तों आप agency ज्वाइन कर चुके हो। अब बात करते हैं आप agency जब ज्वाइन कर लोगे तो उसके बाद होस्ट कैसे ऐड करोगे। होस्ट ऐड करने का दोस्तों बहुत ही सिंपल तरीका है। आपको क्या करना है, यहाँ पर एजेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा और जैसे कि ऊपर आप देख सकते हो यहाँ पर ऐड होस्ट का ऑप्शन आपको दिखेगा, यहाँ पर क्लिक करना होगा और उसके बाद यहाँ पर आपको होस्ट आईडी यहाँ पर लिख देनी होगी और यहाँ पर होस्ट कोड ये आपको कहाँ से मिलेगा ये भी मैं आपको बता देता हूँ। आपको क्या करना होगा, बैक जाना होगा, जो भी होस्ट ऐड करोगे उनको आपको बताना होगा कि उनको अपनी माई प्रोफाइल में चले जाना है। और यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर आपको माई एजेंट का ऑप्शन नहीं दिखेगा क्योंकि आप अभी एजेंट बन चुके हो। जो होस्टिंग के लिए आपसे कांटेक्ट करेंगे उनके यहाँ पर माई एजेंट यहाँ पर ऑप्शन शो होगा, उनको आपको बताना होगा कि वो वहाँ पर क्लिक करें, वहाँ पर उनको ये दोनों चीज़ें मिल जाएगी जो आपको यहाँ पर फिल करना होगा ऐड ए होस्ट पर। यहाँ पर तो यहाँ पर वो दोनों चीज़ें आप स्क्रीनशॉट मंगवा लें या फिर आप दोनों कोड ले लें। अगर आप नीचे स्क्रॉल करके यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर आपको कुछ एग्जाम्पल भी मिल जाएंगे जहाँ से आपको आइडिया लग जाएगा। तो ये दोनों आईडी फिल करने के बाद यहाँ पर आपको सेंड इनविटेशन पे आपको भेज देना होगा और उसके बाद जिस भी होस्ट को आप ऐड करोगे उस होस्ट के यहाँ पे इस वाले ऑप्शन पर एक मैसेज चला जाएगा। यहाँ पर सिस्टम मैनेजर पर उनको एक इन्विटेशन चला जाएगा, उनको आपको फिर से कहना है कि वो एक्सेप्ट कर लें। बस इतना प्रोसेस करवाने के बाद दोस्तों होस्टिंग का प्रोसेस डन हो जाएगा। और यहाँ पर मैं आपको ये भी बता दूं, जो इस वीडियो को देख रही हैं अगर वो होस्टिंग डायरेक्ट लेना चाहती हैं तो होस्टिंग का भी लिंक आपको डायरेक्ट इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप इसी प्रोसेस को फॉलो करके होस्टिंग ले सकती हैं। तो दोस्तों यहाँ तक तो आपको क्लियर हो चुका होगा कि यहाँ पर agency कैसे लेनी है और होस्ट को कैसे ऐड करना है। तो यहाँ पर एक चीज़ और आ जाती है कि सैलरी शीट आखिरकार क्या होने वाला है, सैलरी क्या होगी। तो यहाँ पर मैं आपको एग्जाम्पल यहाँ पर दिखा देता हूँ। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं क्लियरली दस हज़ार कॉइन के एट्टी टू रुपीज़।
मिलते हैं। 82 रुपीज़ हो गया एक डॉलर। तो यहाँ पर एक और काफ़ी तगड़ा बेनिफिट मिल जाता है। काफ़ी सारी इस तरह की एप्लीकेशंस हैं जहाँ पर आपको 70 या 75 रुपीज़ ही मिलते हैं, लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हो 82 रुपीज़ आपको यहाँ पर मिलते हैं एक डॉलर के। तो यहाँ पर आपको एक लाख करना होगा मिनिमम और एक लाख कॉइन के आपको आठ सौ बीस रुपये मिल जाते हैं। दोस्तों अभी बात करते हैं आप जो भी इनकम करोगे उसे विड्रॉ कैसे करोगे। विड्रॉ करने के लिए दोस्तों आपको फिर से प्रोफाइल वाले ऑप्शन पर आ जाना होगा और यहाँ पर आप ऑप्शंस देख सकते हैं विड्रॉवल का। यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा और यहाँ पर जैसे कि मैंने ऑलरेडी अपना बैंक डिटेल यहाँ पर बाइंड कर रखा हुआ, आपको यहाँ पर बाइंड करना होगा। यहाँ पर आपको दोस्तों काफ़ी सारे ऑप्शन भी मिल जाते हैं विड्रॉवल के, जैसे कि देख सकते हो आप ई पे के ज़रिए भी ले सकते हो, आप चाहो तो क्रिप्टो के फॉर्म में भी ले सकते हो और या फिर डायरेक्टली बैंक अकाउंट में भी। तीनों में से कोई भी एक मेथड को चूज़ करना होगा और एक मेथड को ऐड कर लें और जब भी विड्रॉवल करना हो यहाँ पे विड्रॉवल नाउ पे क्लिक करना होगा और जितनी भी अमाउंट यहाँ से विड्रॉ करना चाहते हो यहाँ से एंटर करो और नीचे से सबमिट कर देना है। 24 घंटे के अंदर अंदर जो आपकी पेमेंट है दोस्तों आपके बैंक अकाउंट में आ जाती है। उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको poppo live में agency लेने का प्रोसेस और होस्टिंग क्रिएट करने का प्रोसेस और सैलरी शीट और बाकी डिटेल सारी यहाँ पर क्लियर हो चुका होगा। दोस्तों अगर आपको फिर भी किसी भी तरह का डाउट या क्वेश्चन हो तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने डायरेक्ट अपना WhatsApp नंबर दे रखा हुआ है, आप वहाँ पर क्लिक करके मुझसे डायरेक्टली पूछ सकते हैं या फिर दोस्तों आप मुझे कॉमेंट करके भी पूछ सकते हो। और दोस्तों अगर ये आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और साथ ही साथ चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर दें। मैं इसी तरह के वीडियोस आपके लिए आगे भी लेकर आता रहूंगा। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में।